नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, नागपुर में एक महिला डॉक्टर के साथ में लगभग 1 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी हुई है और ख़ास बात यह है कि धोखाधड़ी करने वाला कोई दूर का नहीं बल्कि इनके ही रिश्तेदार हैं। सारी जानकारी हम महिला से खुद जानते हैं। वो खुद BCN से बातचीत करते हुए उन्होंने बताई है किस तरीके से उनके साथ ये घटनाएं हुई है और फिलहाल पांचपावली पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज है और पुलिस इसकी जांच छानबीन भी कर रही है। दोस्तों, आज हमारे बीच उपस्थित हैं पल्लवी चोपड़े, जो पेशे से एक डॉक्टर हैं और लगभग 1 करोड़ रुपए का फ्रॉड इनके ही किसी नज़दीक के या पास के रिश्तेदार के हैं उन्होंने किया है। जानेंगे पूरी जानकारी कि आखिर क्या है मामला और आखिर 1 करोड़ यानी कि इतना बड़ा मामला, इतना बड़ा फ्रॉड कैसे हुआ। मैम, कैसे हुआ, इसकी शुरुआत कैसे हुई और किसने फ्रॉड किया?
मेरी मुलाकात नीलेश गायकवाड़, जो कि फर्स्ट कल्प्रिट है, उससे मुलाकात करवा के दी मधुलिका, डॉक्टर मधुलिका बागड़े, जो कि मेरी मौसेरी ननंद है। She is a oral surgeon और बहुत अच्छे फैमिली से है वो।
जी,
उनकी मॉम की स्कूल है, हनी कॉन्वेंट स्कूल है जरीपटका मिसाल लेआउट में, और वो खुद वेल सेटल्ड है। और जो नीलेश गायकवाड़ है वो एडवोकेट है पेशे से, जैसे कि मुझे बताया गया था बाय मधुलिका बागड़े। लेकिन अब तो फिर उसने पहचान करा के दी। हम लोग रिटायरमेंट के हिसाब से वापस आने की कोशिश में मैंने उससे कहा था कि मुझे अगर कोई चीज़ हो जैसे हॉस्पिटल वगैरह का तो बता दीजिए, तो हम लोग करें। तो उस वो प्लान लेके आया था।
आप कहाँ से आए थे यहाँ?
ये मेरा ससुराल है नागपुर में, तो हम लोग रहते हैं यूएस में, वैकेशन के लिए आए थे और corona के टाइम पे 2-2.5 साल आ नहीं पाए, तो हम लोग लास्ट ईयर आए थे तभी। और उससे पहले व्यवहार शुरू हो चुका है 2021 से, Because या फ़ोन पे ही, तो तब से 2021 से उसको मैंने पैसे देना शुरू कर दिया था ऑनलाइन।
फोन।
या
अच्छा, मतलब जो भी इन्वेस्टमेंट आपने किया, कितने का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए और कितना इन्वेस्टमेंट आपने कर दिया जाने अनजाने में?
आइडियली सिर्फ होना चाहिए था 26 लाख का, और मैंने उससे 99.49, मतलब 99,49,000 दिए हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शन।
ठीक है, कितने? ये ट्रांजैक्शन में एक बहुत बड़ा गैप है इन दोनों में, तो फिर आप किस पर्पज़ से दिए थे और आपको कैसे लगा कि ऐसा हो सकता है?
या तो उसने क्या किया है, जो फार्मेसी मुझे दिया उसने, वो फार्मेसी का प्राइस एक्चुअल में 5 लाख का है, बट उसने 26.5 लाख लिए और उसका कागज़ भी दिया मुझे।
अच्छा, जो आरोपी है उनसे आप कैसे मिले फिर? आप किसने मुलाकात करवाई?
डॉक्टर मधुलिका बागड़े, उन दोनों की शादी होने वाली है, वो उसकी फियांसे करके ही सबको बताता है।
क्या इसमें जो आपकी ननद है उसको पहले से पता था कि उनके होने वाले पति इस प्रवृत्ति के हैं कि लोगों के साथ में धोखाधड़ी करते हैं और यानी कि खास करके अपने रिश्तेदार में ही करते हैं, क्या इनकी पहले से प्लानिंग होगी?
अभी जो बयान वो कंपनी के ओनर ने दिया है पुलिस स्टेशन में और जो मुझे बताया गया है, अकॉर्डिंग टू एवरीथिंग वो हर ट्रांजैक्शन मतलब हर इसके टाइम पे वहाँ पे अवेलेबल थी। सो उसे जो सच वाली प्राइस है, जो रियल प्राइस है वो पता है। Then also she let Nilesh give me all the fraudulent documents, सारे सारे एफिडेविट रॉन्ग है और उसमें जो सिग्नेचर्स है वो रॉन्ग है। मेरी एक एफिडेविट उन्होंने कोर्ट में दिखाई है, उसमें सिग्नेचर भी मेरा डाला है उसने, लेकिन वो मैंने साइन कभी नहीं किया है।
मैम, ये जो एक बड़ा गैप है अमाउंट में, जितनी कॉस्टिंग होनी चाहिए और जितना आपने पेड कर दिया, तो कभी आपने मार्केट वैल्यू जानने की कोशिश नहीं की यहाँ पे किसी और से फिर कि इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट करोड़ों का?
To be very true, tell you the truth, नहीं। 2021 से लेके एटलीस्ट 2022 20 लास्ट मई तक I was very busy. इस पे मुझे पहले डाउट कब आया, जब इसने कंपनी में नाम मेरा डालने के बजाय इसके भाई का डाला, वो भी मुझे बिना बताए, और वो ROC के वेबसाइट पे मैंने देखा। मैं दिसंबर में आई थी, लास्ट दिसंबर which is 2022, एक हफ्ते के लिए, और तभी मैंने उससे इन पर्सन पूछा कि तुम ये, तभी उसने बहुत बवाल किया कि नहीं भाभी वो तो आप थे नहीं करके मैंने डाला, but he never asked me about it, उसकी परमिशन नहीं ली थी उसने मुझसे। तो फिर बाद में उसने बोला कि वो भाई का रेजिग्नेशन लेके मेरा नाम डालेगा। अब अप्रैल में जाके मेरा नाम आया है उसमें, तो
सारे ट्रांजैक्शन ऑनलाइन किए थे, कुछ कैश भी थे?
नहीं, कैश कभी दिया नहीं है, क्योंकि मैं इतने दूर रहती थी तो कभी कैश दिया नहीं है मैंने।
अभी क्या क्या कहाँ कहाँ पुलिस स्टेशन में आपने मामला दर्ज किया, कहाँ कहाँ शिकायतें की हैं और इस पर क्या एक्शन और आप क्या चाहते हैं?
पांचपावली पुलिस स्टेशन, एक तो मैं आते साथ ही किसी को पता नहीं था कि मैं नागपुर में आई हूँ, मेरे रिलेटिव्स को नहीं पता था, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत सारे रिलेटिव्स हैं। अगर एक को भी भनक पड़ गई, एक तो इनका इमोशनल अत्याचार मुझ पे वैसे ही चल रहा है, तो मैंने डायरेक्ट जो आपके CP है अमितेश कुमार, उनसे मिली थी। उन्होंने वो केस क्राइम ब्रांच को दिया था, यूनिट 3। अब वहाँ से फिर वो 15 जून से गया है पांचपावली पुलिस स्टेशन। थोड़ा बीच में स्लो था Pachpaoli, but now they are helping out, they are being more proactive और चीज़ें कर
पुलिस विभाग की तरफ से आपको सपोर्ट मिल रहा है इस पे एक्शन?
वैसे मिल रहा है। मेरी तो इच्छा ऐसी है कि जाके उसको फटाक से पकड़ ले, क्योंकि वो एब्सकॉन्डिंग है ना, पेपर ठीक से बनाए हैं उसने कंपनी के ना कुछ। और ये जो मधुलिका बागड़े हैं उनको हर सोमवार और गुरुवार जाके वहाँ पे बैठना है और ये हेल्प करनी है, but she is not helping, she is lying. अब तो वो बोल देती है कि नहीं मेरा कुछ रिश्ता ही नहीं है, बट बाकी दुनिया वालों की तो आंखें बंद नहीं है ना, सबने देखा है उन दोनों को साथ में। हीरे की अंगूठी और सोन्याचे दागिने तिला दिलेले आहेत त्यांनी, हिऱ्याची अंगठी, गाडी घेतलेली आहे तिच्या नावावरती। तो बहुत ज़्यादा प्यार है उन दोनों का।
तो जैसा कि देखा आपने कि किस प्रकार से अपने ही यानी कि रिश्तेदार में ही करोड़ों का लगभग फ्रॉड कर लिया गया। इस संबंधित अधिक जानकारी हम फिर आप तक ले आएंगे। इस केस में जो भी एक्टिविटी होगी सारी जानकारी आप तक हम लेकर आएंगे। अब आप हमारे साथ बने रहें। वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह।